Cut Off जो है वो सौ से नीचे ही रहेंगे Cut Off. इस बार जो जिस तरह से एग्ज़ाम हुआ है, मुझे लग नहीं लगता है कि Cut Off हंड्रेड से ऊपर जाना चाहिए। कि पढ़ने से अधिक अभी लिखने का प्रयास करेंगे। वो कॉपी ही जो है सो उनका वास्तविक पहचान करता है अभ्यर्थी के रूप में। एक तरह से आप यह कहिए कि वो अभ्यर्थी का एक तरह से विजिटिंग कार्ड होता है।
हम्म।
कोई भी टॉपिक अगर पढ़ें तो उस टॉपिक के सभी रूपों को पढ़ने का प्रयास करें, थ्री डायमेंशनल उस पर अपना अप्रोच बना लें।
हम्म।
विषय को चयन करते वक्त अपने जो एटीट्यूड है, अभिवृत्ति है, उसका भी ध्यान में रखें। क्योंकि एक प्रशासक के रूप में आप जो है सो तमाम सामाजिक व्यवस्थाओं के बीच एक कोऑर्डिनेशन स्थापित करते हैं। इसीलिए इतने सारे विषयों को एक साथ पढ़ाने का मूल उद्देश्य है कि आपके अंदर में विविधता में एकता बनाने का जो क्वालिटी है वो है कि नहीं।
हम्म।
इस लेकिन बीपीएससी आजकल कुछ कुछ प्रश्न जो है, बहुत सारे प्रश्न में जो व्यवहारिकता है, प्रश्न पूछने का जो तरीका है वो काफ़ी व्यवहारिक बना रहे हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन छियासठवीं के Cut Off में जो है क्या हुआ था, तो ये थोड़ा सा इसमें लोग कहते हैं कि पेपर तेपर इधर उधर लीक हुए थे, कहीं कहीं और ये हुआ था।
हम्म। हम्म।
लेकिन मैं कहना चाह रहा हूँ कि अगर सौ आपका सही है तो आप एक दिन भी समय नहीं गंवाइए और Mains में लगे रहिए।
हम्म। हम्म।
जो लोग आ, मतलब Mains के में आ रहे हैं, Mains लिख रहे हैं, दे रहे हैं, हाँ हो जाएगा, वो अपना पूरा फोकस Mains पर करें।
हम्म। हम्म। मतलब जिनको लग रहा है कि Mains में मेरा हो जाएगा। हम्म। नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। सड़सठवीं BPSC परीक्षा का पीटी आखिरकार कई उठापटक के बाद संपन्न हुआ। जो स्कैनिंग की प्रक्रिया है वो शुरू हो गई है और अगले एक महीने के अंदर पीटी का रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद Mains की भी परीक्षा होनी है। ऐसे में अब Mains के लिए क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कैसे पढ़े, इसी पर बात करेंगे। श्रेय आईएएस के संस्थापक Durgesh Sir हमारे साथ हैं। लगातार इनसे बातचीत होती रही है और हमेशा आपने बच्चों को मार्गदर्शन बहुत अच्छे से दिया है। लेकिन अब तो पीटी परीक्षा समाप्त, स्कैनिंग शुरू है, रिजल्ट आने वाला है, Mains पर ध्यान कैसे दें?
<clears throat> Mains जो है सो सफलता में निर्णायक भूमिका निभाती है, क्योंकि Mains के रिजल्ट से ही, Mains के नंबर से ही अंतिम रूप से सफलता प्राप्त होती है।
हम्म।
क्योंकि इंटरव्यू जो होता है एक एक औपचारिक रह जाती है, क्योंकि Mains 900 नंबर का होता है और इंटरव्यू जो है 120 नंबर का है। तो इसीलिए अगर 900 नंबर में हमारा प्रभाव अच्छा है, परफॉर्मेंस अच्छी है, तो हम रिजल्ट में ले आते हैं। अब हमारे ये अभ्यर्थी के पास है कि वो अब Mains की तैयारी कैसे करें, ये बहुत ज़रूरी है। यहाँ दो चीज़ है कि पहला कि दिसंबर लास्ट में Mains होने वाली है और इतने कम समय में जो है सो Mains की तैयारी कैसे करें, तो इसके लिए वो अपने तैयारी को दो शेड्यूल में बांट सकते हैं। पहला कि पढ़ने से अधिक अभी लिखने का प्रयास करेंगे, क्योंकि उनका जो मूल मूल्यांकन है वो लेखन शैली पर ही निर्भर करेगा, क्योंकि उनका जो उत्तरक पत्रक होता है, जो लिखते हैं वो वो कॉपी ही जो है सो उनका वास्तविक पहचान करता है अभ्यर्थी के रूप में। एक तरह से आप यह कहिए कि वो अभ्यर्थी का एक तरह से विजिटिंग कार्ड होता है, उसी से जो है सो मूल्यांकन होता है कि आप क्या हैं, आपके मनोविज्ञान क्या है, आपका प्रशासकीय एटीट्यूड क्या है, आपके जो है सोचने समझने की क्षमता क्या है, समाज के प्रति आपकी क्या कार्य व्यवहार है, ये सारा लेखन शैली में आता है और इसीलिए जो है सो लेखन शैली महत्वपूर्ण है।
हम्म। हम्म।
अब दूसरा जो चीज़ें हैं वो है आपको तो मतलब पढ़ा क्या जाए, तो पढ़ने के लिए विषय वस्तु को कर, समायोजन करने के लिए जो विगत वर्ष का प्रश्न है उनको देखें, जिससे कि प्रश्न पूछने की प्रकृति समझ में आएगा। दूसरा, सिलेबस को जो है सो चयनात्मक मतलब सेलेक्टिव मोड में थोड़ा सा आएंगे और इंटेंसिव स्टडी करेंगे। कोई भी टॉपिक अगर पढ़ें तो उस टॉपिक के सभी रूपों को पढ़ने का प्रयास करें, थ्री डायमेंशनल उस पर अपना अप्रोच बना लें, जिससे कि एग्जामिनेशन हॉल में किसी भी प्रकार का प्रश्न आए तो वो लिख सकें।
हम्म।
ये उनके तैयारी के लिए एक अहम चीज़ें रहेगी।
डेढ़ महीना ही बचा है। ऐसे में जैसा आपने कहा कि सेलेक्टिव प्रक्रिया अपनाई जानी चाहिए, लेकिन बहुत बार ये देखा जाता है कि पीटी एक अभ्यर्थी लगातार निकालते जाता है, लेकिन Mains में ही वो हमेशा फंसता है। तो ऐसे अभ्यर्थियों को किन बातों पर ज़्यादा ध्यान देने की अब जरूरत है?
बिल्कुल, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है कि बहुत सारे लोग होते हैं जो पीटी के मास्टर होते हैं, जिनके पीटी कभी रुकते नहीं हैं और Mains कभी होते नहीं हैं।
हम्म।
तो इन इन लोगों को इस बात पर ध्यान देना है कि प्रश्न पूछा कैसे जा रहा है।
हम्म।
सबसे पहले ये चीज़ है। कई बार ऐसा होता है कि हम लिख करके आते हैं फिर भी हमें नंबर कम मिलता है, तो इसका मतलब होता है कि प्रश्न के अनुरूप जो है उत्तर नहीं लिखा गया।
हम्म।
अगर प्रश्न के अनुरूप उत्तर नहीं लिखा जाएगा तो अच्छे नंबर नहीं आएंगे।
क्या ऑप्शनल सेलेक्ट करने में भी इसमें कुछ परेशानियां होती हैं या चयन करने में वो लोग गलती कर जाते हैं, ऑप्शनल सेलेक्ट करने में क्या किन बातों का ध्यान देना होगा?
देखिए, ऑप्शनल को सेलेक्ट करने के संदर्भ में, अभी के संदर्भ में दो तीन बातों को ध्यान में रखना है। जैसे कि परंपरागत जो ऑप्शनल पेपर थे अभी BPSC में, वो लोग सामान्यतः उनका प्रभाव कम हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो आपको विषय में ध्यान देना है कि वर्तमान संदर्भ में कौन सी विषय का महत्व बढ़ रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप सब्जेक्ट का चयन करें।
हम्म।
दूसरा ये देखें कि कोई भी ऑप्शनल पेपर पढ़ने के क्रम में हमें जीएस में क्या सब कंट्रीब्यूशन हो सकता है, जीएस में कितना मदद करेगा। दूसरा, उस विषय को हम कितना जल्दी दोहरा सकते हैं। तीसरा, आप अपने जो एकेडमिक पृष्ठभूमि है उसका भी ध्यान में रख करके आप ऑप्शनल पेपर का चयन कर सकते हैं।
हम्म।
जैसे कि मान लीजिए एक छोटा सा एग्जाम्पल, पढ़ने के लिए तो कोई भी विषय पढ़ा जा सकता है, लेकिन मान लीजिए कि कोई टेक्निकल बैकग्राउंड के कोई अभ्यर्थी हैं और उनको अगर मान लीजिए कि नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड के अगर सब्जेक्ट चयन करना है, तो अब उनके लिए जो सबसे फेवरेबल विषय होगा वो होगा ज्योग्राफी, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, <clears throat> उसके बाद कोई और paper, political science, international relation, ये सब अच्छा पेपर माना जाता है। तो इसीलिए विषय को चयन करते वक्त अपने जो एटीट्यूड है, अभिवृत्ति है, उसका भी ध्यान में रखा जाए और अपना जो एकेडमिक बैकग्राउंड है उसका भी ध्यान में रखा जाए, तो फिर ऑप्शनल अच्छे हम चयन कर लेते हैं।
पहले ये सुविधा नहीं थी कि आप पीटी के बाद ऑप्शनल में बदलाव कर सकते हैं, अब ये सुविधा मिल गई है। ऐसे में क्या अभ्यर्थियों को इस ओर ध्यान देना चाहिए या फिर जो चल रहा है वैसे ही चलने दें?
नहीं, ध्यान देना चाहिए। ये एक अच्छा आयोग का बदलाव है।
हम्म।
कई बार क्या होता है कि फॉर्म भरते वक्त लोग कोई भी विषय दे देते हैं।
हम्म।
कई बार ऐसा होता है कि साइबर कैफ़े वाले भी बोल देते हैं कि अच्छा ये विषय अभी भरा जा रहा है, आप भर दीजिए।
हम्म।
तो वो डिसाइड नहीं कर किए रहते हैं पहले से, उनकी तैयारी नहीं रहती है, वो फॉर्म भर रहे होते हैं।
हम्म।
बाद में चल कर के जब वो तैयारी करते हैं, समझ में आता है, लोगों से आपस में बातचीत करते हैं, तब उनको लगता है कि मैंने तो गलत ऑप्शन दे दिया था। अब उनके पास कोई विकल्प नहीं रहता है। लेकिन ये विकल्प दे करके आयोग ने ऐसे अभ्यर्थियों को, जो लोग जल्दबाजी में ऑप्शन पेपर चयन कर लिए थे, उनके लिए एक अवसर है कि वो अभी भी जो है सो अगर उनको लगता है कि मैं उस पेपर को अच्छे से नहीं कर पाऊँगा या जल्दबाजी में मैंने जो है सो उनका चयन कर लिया, तो वो अभी भी विड्रॉ कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
ये अच्छा आपके लिए अपॉर्चुनिटी है।
जीएस पेपर की सबसे अधिक महत्वपूर्ण भूमिका Mains में है, तो सभी जो भी पेपर्स होते हैं उनके बारे में मैं विस्तार से बताइए।
देखिए, सामान्यतः जीएस का जो है BPSC में दो पेपर होता है।
हम्म।
BPSC में पेपर फर्स्ट जो 300 नंबर के होते हैं और उस पेपर सेकंड भी 300 नंबर के होते हैं। पेपर फर्स्ट जो होता है उसमें आपको मॉडर्न हिस्ट्री, खास करके फ्रीडम स्ट्रगल, उसके बाद जो है पर्सनालिटी और आर्ट एंड कल्चर से प्रश्न आते हैं। सेकेंड पेपर के जो फर्स्ट पेपर के जो सेक्शन बी है उसमें करेंट अफेयर्स होता है, समसामयिकी विषय होता है, जो छः महीने के अंदर में घटने वाली तमाम राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रमों का जो एक समन्वय होता है उस विषय में।
हम्म।
और सी सेक्शन में जो होते हैं वो आपको स्टैटिक्स होते हैं, जो लगभग सत्तर से बहत्तर नंबर के होते हैं।
हम्म।
अब इस पेपर के तुलना में जो पेपर सेकंड होते हैं वो थोड़ा सा अधिक कंसेप्ट वाले होते हैं, अवधारणात्मक होते हैं और उसमें अधिक थोड़ा सा समझदारी की ज़रूरत होती है। इसीलिए सेकंड पेपर का जो मतलब फॉर्मेटिंग है उसमें ये है कि पहला है आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस हैं और पॉलिटिकल बिहेवियर्स है। कहने का मतलब है कि भारतीय राज व्यवस्था है, इसलिए इसमें संविधान भी पढ़ना होता है और हमें शासन भी पढ़ना होता है आज के संदर्भ में।
हम्म।
उसके बाद इंडियन ज्योग्राफी है, उसके बाद इंडियन इकोनॉमी है और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी है। तो ये सारे विषय मिला करके जीएस का विषय होता है।
हम्म।
और जीएस जो है वो सामान्य रूप में एक जो है सो मनोवैज्ञानिक समझ है। किसी भी विषय के बीच जो परस्पर अंतर संबंध है इसको व्यवहारिक रूप में समझना ही जीएस है। क्योंकि एक प्रशासक के रूप में आप जो है सो तमाम सामाजिक व्यवस्थाओं के बीच एक कोऑर्डिनेशन स्थापित करते हैं, इसीलिए इतने सारे विषयों को एक साथ पढ़ाने का मूल उद्देश्य है कि आपके अंदर में विविधता में एकता बनाने का जो क्वालिटी है वो है कि नहीं, इसका परीक्षण आयोग करती है जीएस के माध्यम से।
हम्म। हम्म।
और इसीलिए जीएस के पेपर में लोग ये समझें कि हम उसको अलग-अलग विषय के रूप में ना देखें कि हिस्ट्री अलग है, ज्योग्राफी अलग है, उनको ये समझें कि जीएस अपने आप में एक विषय है और इसीलिए उसका भी अपना एक डिसिप्लिन है, उसका अपना भी एक जो है समझ है और उसका अपना भी एक व्यवहारिक अप्रोच है। अगर वो डेवलप हो जाता है तो फिर जीएस में अच्छे नंबर आ जाते हैं और नहीं तो फिर जीएस में कमज़ोर नंबर आता है। और जीएस निर्णायक में है, इसलिए निर्णायक में है क्योंकि आप देखते हैं कि BPSC में भी सारे विषय में जीएस का कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है, 600 नंबर का है।
हम्म।
इसी तरह से सिविल सेवा में के दूसरे अन्य एग्जाम में आप देखेंगे, यूपीएससी में भी देखेंगे तो जीएस का जो कंट्रीब्यूशन है वो आपको Mains में 1000 नंबर का है। पूरे यूपीएससी की ही बात करें तो जीएस का कंट्रीब्यूशन वहाँ सबसे ज़्यादा हो जाता है। तो इसका मतलब है कि आज प्रशासकीय व्यवहार और मनोविज्ञान के निर्माण में जीएस की भूमिका अहम है और इसीलिए जीएस विषय अपने आप में एक जो है सो डिसिप्लिन है, सब्जेक्ट है, विषय है और वो डेवलप करने की ज़रूरत है।
यूपीएससी और BPSC के Mains की अगर तुलना करें तो कितना फर्क पड़ता है Mains में?
बहुत फ़र्क पड़ता है, क्योंकि जीएस में जो है बीपीएससी में जहाँ दो पेपर है तो वहाँ यूपीएससी में जीएस चार पेपर हो जाते हैं।
हम्म। अच्छा।
यहाँ 600 नंबर का है, वहाँ 1000 नंबर का हो जाता है। वहाँ पर जो क्वेश्चन जो पूछने का जो तरीका है, व्यवहारिकता है, वो काफ़ी ज़्यादा है।
हम्म।
वहाँ पर प्रत्येक विषय जो है राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय दोनों घटनाक्रमों पर प्रश्न होते हैं। जैसे एग्जाम्पल के रूप में बीपीएससी में जहाँ वर्ल्ड ज्योग्राफी नहीं पढ़ मतलब Mains में पढ़ना होता है, और वहाँ पर ऐसा नहीं है, वहाँ हमें जो ज्योग्राफी भी पढ़ने होते हैं, वर्ल्ड हिस्ट्री भी पढ़ने होते हैं। और बीपीएससी में जो है सो केवल मॉडर्न जो हिस्ट्री है, खास करके फ्रीडम स्ट्रगल है, वो पढ़ना होता है।
हम्म।
तो दोनों के सिलेबस जो हैं वो स्टेट के आधार पर और यूपीएससी के आधार पर थोड़ा अलग-अलग है, बड़ा है। लेकिन बीपीएससी आजकल कुछ-कुछ प्रश्न जो है, बहुत सारे प्रश्न में जो व्यवहारिकता है, प्रश्न पूछने का जो तरीका है, वो काफ़ी व्यवहारिक बना रहे हैं, जो अभ्यर्थी के मतलब अच्छी समझ की पहचान पर निर्भर करता है।
हम्म। हम्म। सड़सठवीं बीपीएससी का पीटी हो गया है, बहुत अभ्यर्थी अपने मार्क्स के आधार पर आगे की तैयारी भी कर रहे होंगे, तो ऐसे में अब ज़्यादा समय बचा नहीं है, लगभग डेढ़ महीने के आसपास का समय है Mains के लिए। तो आखिरी पल में आपने जिन बातों की और अपना ध्यान अभ्यर्थियों को खींचा, उस और किस तरीके से शॉर्ट टर्म में तैयारी करना होगा?
तो उसके लिए करें क्या, जैसे कि प्रत्येक दिन जो है सो एक घंटा वो लेखन अभ्यास करें, संभव हो सके आ, तो वो आ, किसी न किसी संस्था से जुड़ जाए।
हम्म। हम्म।
संस्था से जुड़ने से क्या होता है कि उनका समय बचत हो जाता है, और जो एटीट्यूड वो सेल्फ स्टडी के माध्यम से थोड़ा समय लेकर सीखते हैं, वो कम समय में संस्था उन्हें सिखा देती है।
हम्म। हम्म।
जहाँ कहीं भी वो करें तो किसी संस्था से जुड़ करके, टेस्ट सीरीज से जुड़ करके अपने अप्रोच को वो बड़ा बनाएं और इतने कम समय में हमें क्या करना है इसके लिए अच्छे मार्गदर्शन में वो आकर के अपनी सफलता को जो है सो वो सुनिश्चित कर सकते हैं।
हम्म। सड़सठवीं पीटी के बाद Cut Off को लेकर कई तरह की चर्चाएं हैं कि Cut Off 108 रहेगा, कोई कह रहा है 110 जाएगा, कोई कहता है 105 जाएगा, काफ़ी ज़्यादा खबरें इस पर चली हुई हैं। ऐसे में आपको क्या लग रहा है कि कितने तक जा सकता है?
देखिए राजमोहन जी, Cut Off की जो बात है, मैं तो आपको थोड़ा सा कुछ पीछे के चर्चा करवाऊं तो Cut Off जो है वो सौ से नीचे ही रहेंगे Cut Off.
हम्म। अच्छा।
हाँ, लोग कह रहे हैं कि आप मान लीजिए किन्हीं का 108 सही होगा, किन्हीं का 105 सही होगा, किन्हीं का 110 सही होगा।
हम्म।
प्रतिभा का कोई ये नहीं है, लेकिन सामान्य रूप से अगर आप देखेंगे, गौर करेंगे तो ये Cut Off जो है सौ से नीचे रहेंगे। इसके पीछे मैं थोड़ा एक तर्क आपको देना चाहूँगा कि अगर आप पिछले Cut Off पर ध्यान देंगे, जैसे चौंसठवीं का देंगे, पैंसठवीं का देंगे, तिरसठवीं का देंगे, तो इन सब का Cut Off जो है सो जनरल का Cut Off सौ से नीचे है।
हम्म। हम्म।
केवल छियासठवीं का Cut Off जो है वो आपको 108 है।
हम्म।
लेकिन छियासठवीं के Cut Off में जो है क्या हुआ था, तो ये थोड़ा सा इसमें लोग कहते हैं कि पेपर तेपर इधर उधर लीक हुए थे, कहीं कहीं और ये हुआ था।
हम्म। हम्म।
तो अगर अभी जिस तरीके से एग्ज़ाम हुआ है, इस बार जो जिस तरह से एग्ज़ाम हुआ है, मुझे लग नहीं लगता है कि Cut Off हंड्रेड से ऊपर जाना चाहिए।
पिछले
हाँ, अब लोगों का कुछ सही होगा, मैं इसमें नहीं कह रहा हूँ। अभी भी मान लीजिए कि लोग हमसे मिलते हैं, 104 सही कहते हैं कि मैंने आंसर की मिलाया है, 104 मेरा सही है, और फिर भी वो सस्पिशन में रहते हैं कि मेरा रिजल्ट होगा या नहीं होगा।
हम्म।
लेकिन मैं कहना चाह रहा हूँ कि अगर 100 आपका सही है तो आप एक दिन भी समय नहीं गंवाइए और Mains में लगे रहिए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
इसलिए एक सौ पचासी से लेकर के 100 तक के बीच के सारे लोग तैयारी करें बिना समय गंवाए, उनकी रिजल्ट होने की संभावना हमेशा है।
क्वेश्चन आपने भी देखा होगा पीटी परीक्षा बाद भी हमारी आपसे बात हुई, इस दौरान आपने भी कहा था कि सौ के ऊपर जाएगा।
जी।
हालांकि हो सकता है कि आप जब स्टूडेंट से मिले होंगे, ज़्यादा बातचीत की होगी, तो एक बार फिर से आपने रिव्यू किया हो और ये बात आप बता रहे हैं, लेकिन सौ के आसपास आपका कहना है कि जिनका भी है वो Mains की तैयारी में लग जाए।
जी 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 बिल्कुल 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 जी हम्म हाँ हाँ बिल्कुल करें, बिल्कुल बिल्कुल लग जाए, वो समय नहीं गंवाए, क्योंकि Cut Off जो है सौ से ऊपर नहीं जाएगा। क्योंकि हम जितना भी देख रहे हैं, अब चूँकि होता क्या है कि वो एग्ज़ाम जब क्वेश्चन बाहर आ जाता है तो बाहर जब आने के बाद डेढ़ सौ के डेढ़ सौ के उत्तर पता लगता है लोगों को, लेकिन एग्जामिनेशन हॉल में लोग क्या बना करके आए उसके आधार पर Cut Off बनेगा।
हम्म। हम्म।
हमारे आपके जानने से तो Cut Off नहीं बनेंगे, Cut Off तो उनसे बनेंगे जो लोग एग्ज़ाम दे कर आए हैं।
हम्म।
तो उसमें से बहुत सारे लोग जो होते हैं वो एक्चुअल Cut Off कई बार नहीं बना बताते हैं। अगर सौ सही रहता है तो बोलते हैं हमारा एक सौ चार सही है, अगर मान लीजिए नब्बे सही होता है तो कहते हैं सौ सही है हमारा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस सब पर खैर वो उस पर मुझे नहीं जाना है, लेकिन मेरा जो है कि सौ से अधिक Cut Off नहीं होगा, स्टैंडर्ड Cut Off है ये। और दूसरा कि Mains पर अधिक से अधिक ध्यान देना है। <clears throat> तीसरा क्या करना है कि आप इन सारे भ्रमों को छोड़ दीजिए। क्योंकि हम डेली अभी लोगों से मिल रहे हैं तो मुझे कहते हैं कि सर मेरा 104 सही है।
हम्म। हम्म।
आपके आने से पहले दस मिनट पहले ही एक लोग मिले थे, बोले कि सर मेरा 104 सही है, मैं फलाने कैटेगरी में आता हूँ, क्या मेरा रिजल्ट होगा?
हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा कि जब 104 सही है तो पूछने की ही ज़रूरत नहीं है।
नहीं समझे?
हम्म।
इसका अर्थ तो दो ही होगा, या तो वो 104 नहीं है, या अगर है तो फिर डॉट कहाँ है?
हम्म। हम्म।
नहीं समझे?
हम्म।
डेढ़ सौ के डेढ़ सौ कभी Cut Off होंगे?
नहीं।
नहीं होगा।
हम्म।
अगर मान लीजिए इस तरह से Cut Off जाते रहे तो एक समय ऐसा होगा जब डेढ़ सौ का डेढ़ सौ Cut Off होगा,
हम्म।
है कि नहीं? तो ये चीज़ कभी नहीं होता है।
चलिए
जो एक स्टैंडर्ड कट Cut Off होता है वो चीज़ है।
हम्म।
और दूसरा, इस बार जो एग्ज़ाम हुआ है वो इतने अच्छे एग्ज़ाम हुए हैं।
हम्म।
अभी मैंने आपको शायद उस दिन भी दिखाया था कि बार कोडिंग सब में सारे पेपर में थे, और उतना ही नहीं, उसके अलावा हर सेट का जो है सो जो चॉइस हैं, विकल्प हैं, ऑप्शन हैं, वो बदले हुए हैं।
हम्म। सड़सठवीं तो अब अपने अंतिम चरण में पहुंच रही है, लेकिन अड़सठवीं भी बहुत नज़दीक है। जनवरी में संभावित तारीख भी आ गई है। ऐसे में जो अभ्यर्थी परीक्षा सड़सठवीं के दे रहे होंगे, ये तो तय है कि वो अड़सठवीं में भी तैयारी जरूर करेंगे परीक्षा देने की। तो ऐसे में क्या उस पर भी ध्यान देने की अभी ज़रूरत है?
नहीं, जो लोग आ, मतलब Mains के में आ रहे हैं, Mains लिख रहे हैं, दे रहे हैं, हाँ हो जाएगा, वो अपना पूरा फोकस Mains पर करें, जिससे कि उनको दोबारा पीटी देने की ज़रूरत ना पड़े।
हम्म। हम्म। मतलब जिनको लग रहा है कि Mains में मेरा हो जाएगा। हम्म। हम्म। ना पर। हम्म।
और चूँकि BPSC का सारा या किसी भी कमीशन का सारा जो खेल है वो निर्भर करता है Mains पर। Mains अगर एक बार आप अच्छे से लिख दिए तो आप सीनियर डिप्टी कलेक्टर हो जाएंगे, आपको BPSC देने का झंझट नहीं होगा। दूसरा, Mains देने के बाद अगर मान लीजिए कि अगर पीटी पर उनका ध्यान जाएगा, Mains देने के बाद ही वो पीटी के बारे में सोचें।
हम्म।
मुझे नहीं लगता है जो लोग Mains दें वो दिमाग में बना ले कि ये मेरा अंतिम चांस हो जाए।
हम्म।
मैं तो यही शुभकामना दूंगा कि जो लोग Mains दें उनका अंतिम हो जाए और वो इस तरह से तैयारी करें। और उनके तैयारी के दौरान कोई भी अगर मान लीजिए कमी है तो उसको वो दूर कर लें, उसका चयन कर लें, उसको जो है सो ले लें। कहीं से भी मदद लेना, सहयोग लेना, अपने नॉलेज को इन्हेंस करना कोई बुरी बात नहीं है।
कोई Update कि कब तक विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा आयोग की तरफ से?
अगर मान लीजिए कि आठ जनवरी, जैसे कैलेंडर में आठ जनवरी आठ जनवरी का डेट है एग्ज़ाम का, तो मुझे लगता है कि नवंबर लास्ट तक, दिसंबर फर्स्ट वीक में आपको आ जाएंगे।
हम्म। हम्म। कितने सीटों के लिए हो सकती है ये बात?
<clears throat> मुझे लगता है सीट अच्छे रहेंगे, क्योंकि कुछ कुछ जो पोस्ट का ये हुआ है तो उसमें अच्छे मतलब पोस्ट रहने की संभावना है।
हम्म। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो सड़सठवीं पीटी के बाद अब अभ्यर्थियों का ध्यान Mains पर है और Cut Off को लेकर भी बड़ी बात Durgesh Sir ने बताई कि Cut Off जो है वो 100 के आसपास रहेगा। ये 100 के ऊपर अगर आपका मार्क्स आ रहा है या 100 भी है तो आप Mains की तैयारी में ज़रूर लग जाएं। और छठवीं के लिए क्या करना है इस पर हम आगे बात करेंगे, लेकिन फिलहाल सर का कहना है कि अगर आप Mains में आपको लग रहा है कि आपका हो जाएगा तो आप फोकस केवल और केवल Mains पर करिए और कैसे करिए, क्या करना है, वो तमाम बातें सर ने विस्तार से समझाई है। आप बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar, YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।